हिमाचल की राजधानी शिम्ला में पानी के लिए अकाल पड़ा है। शे दिनों से पानी नहीं आया। वहीं पानी की कमी के चलते लोगों के लिए दूसरे जिलों से पानी के टेंकर मंगवाए जा रही है। लोगों का कहना है कि पानी ना मिलने के कारण उनको बावडियों का गंदा पानी पीना पड़ रहा है और शेहर की महिलाएं घर के काम करने के लिए काफी मुश्किलों का सामना कर रही है हमें पानी की बहुत समस्या है हमारे को 5-7 दिनों से कोई पानी नहीं आ राजिस से कि शोचार लेके लिए हमारे को बहुत दिक्कत हो रही है और ना खाने का पानी हमारे को बावडी से पानी ले जाना पड़ रहा है यहां बावडी में लिखाए कि गंदा पानी है तो गंदा हुआ है सिर्कार से हम ठीकार के बाद दार थी के बाद मानी जरूर छोड़े जना या किसम और पानी टुर जरूए तो हम बाड़े कर गया उसकी वैसे पानीपिर नब खटम हो गया समस्पन्य हूग्र पानी के लिए कोई भी कुछ भी कर सकता है इतना तो सबी को पता है। जहां शिमला के लोग पानी की किलत से परेशान है तो वही राज्य सरकार की व्यवस्ता पूरी तरह फैल होती नजरा रही है। वहीं पानी के संकट को देखते हुए सीएम जयराम ठाकुर ने इसे प्रकृतिक संकट बताया शेहरवासियों के लिए उप्युक्त पानी मोहया कराने के लिए नगर निगम के अधिकारियों को निर्देश दिये गए हैं उनला शेहर जो राजदानी हbourg माचलपरदेश की यहां शेहर के लोगों को बहुत बड़ी पानी की किल्ड का सामना करना पड़ा है इसका घेड़ है लेकिन यह सिमस्य राजियतिक दिश्टी से नहीं सोचने चाहिए यह सिमस्य पतागृतिक समस्य है और इस समस्य से बाहर आने के लिए सरकार जो है बिलकुर घंबीता से प्रयतन कर रही है और आज हमने जो है जिम्ला के जो विधायक है मानिय मंत्री शिक्षा मंत्री सुरिश पारदवाज उनको भी हमने कहा कि वह भी वर्ड में जा करके सारे कौंसलर्ट के साथ अमीका असर ही माचल के रेलवे स्टेशनों पर भी पड़ा है जहां एक तरफ छुटियों का सीजन शुरू होने वाला है तो वहीं शिम्ला में पानी की सप्लाई ना होने की वज़े से स्टेशनों पर भी पानी नहीं है इसके साथ ही कालका से शिम्ला के बीच चलने वाली ट्रेन देरी से चल रही है वहीं अमबाला रेलवे की अधिकारी का कहना है कि जोई राइड ट्रेन के इंजन को पानी बहुत जुरूरी होता है और पानी ना मिलने से ट्रेन को चलने में दिक्कत आ रही है शिम्ला स्टेशन पे तो पानी की बहुत सेवियर कमी है पिछले 5 दिन से पानी की कोई सप्लाई नहीं आ रही है वहाँ पे अल्टिमेटली यह जो ओवरॉल प्रॉब्लम है वो शिम्ला मिनस्पल कॉर्परेशन की की तरफ से है त्योंकि शाहर में तो पिछले 8-9 दिन से के लिए क्योंकि उसके इंजिन के लिए पानी नहीं था लेकिन स्टेशन पे हालात काफी खराव है जल्दी से कुछ ना कुछ हमें करना पड़ेगा हम लोग तो ट्राइ कर रहे हैं वाटर टेंकर लेकिन हमने वह भी सप्लाई नहीं हो पा रहे हैं पानी दो हमें शिम्ला क् तो टोटली कॉर्परेशन पर ही डिपेंडेंट है तो जो भी मेंस्फफल कॉर्परेशन शिम्ला डिसाइड करेगा हमें उसी के कॉर्डिंग चलना पड़ेगा